नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे इंडिया वर्सेस पाकिस्तान टीमों के बीच में जो ICC match T20 world cup का मैच खेला जाएगा उसके बारे में। अगर बात की जाए दोनों टीमों के कंपैरिजन की तो दोनों टीमें इक्वल लेवल की है, तो इस मैच में इक्वल सा कॉम्बिनेशन बनाकर आप अपने फंटेसी की टीम है वो क्रिएट करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर और कौन सा बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, किन किन प्लेयरों को आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में कवर करके चल सकती हो, ऐसे कौन से प्लेयर रहेंगे जो आज के इस मैच में आप मेगा कॉन्टेस्ट जीएल में as a trump card pick try करके चल सकती हो। तो संपूर्ण एनालिसिस मिलेगा आपको इस वीडियो में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी इस मुकाबले की फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो मिलेगी आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल पे। और इस टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग और मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीमें रहेंगी वो भी आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं दोस्तों एनालिसिस सेक्शन में। तो दोस्तों यह मुकाबला Melbourne cricket ground Melbourne Australia में 23 अक्टूबर को दोपहर के टाइम एक बज के तीस मिनट पे स्टार्ट होगा। बात की जाए इस वेन्यू पर खेले गए कुछ रिसेंट टी ट्वेंटी मुकाबलों की, तो लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला फरवरी 2022 में ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका टीमों के बीच में खेला गया, जिसमें ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए एक सौ चौवन बनाए, जवाब में श्रीलंका की टीम ने लक्ष्य चेज कर लिया और यह मुकाबला पांच विकेटों से वोन कर लिया। सेकंड मुकाबले में श्रीलंका की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए एक सौ उनचालीस बनाए, जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने भी ये लक्ष्य इजीली चेज कर लिया और यह मुकाबला छह विकेटों से वोन कर लिया। थर्ड लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला यहाँ पे बिग बैश लीग 2021 में खेला गया, जिसमें एडली स्ट्राइकर की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए एक सौ चौरासी बनाए, जवाब में सिडनी थंडर की टीम ये लक्ष्य चेज नहीं कर पाई और केवल छह रनों से ये मुकाबला लॉस कर दिया। इन तीन मैचेज में आठ विकेट यहाँ पे स्पिनर ने निकाले, वही तेईस विकेट पेसर गेंदबाजों ने निकाले। वहीं तीन मैचेज में दो मैचेज यहाँ पे चेज करने वाली टीम ने, वही एक मुकाबला यहाँ पे बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने वोन किया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे चेज करना इजी रहता है। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो एक बैटिंग फ्रेंडली विकेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, उसके साथ साथ एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो इस वेन्यू के ऊपर पेसर गेंदबाजों को मिलती है। और स्कोर की बात की जाए तो एक सौ साठ से एक सौ सत्तर के समथिंग आप अपना ओवर स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकती हो, इसी के अंडर आपको ओवर स्कोर अब बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी इस वेन्यू की एक्सपर्टों द्वारा प्रोवाइड जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी इंडिया की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना, और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए।
तो इंडिया की टीम की तरफ से रोहित शर्मा और लोकेश राहुल दोनों आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे। रोहित शर्मा की बात की जाए तो रिसेंट कुछ मैचेस में तिरालीस व छियालीस रन की दो बड़ी इनिंग खेल के दिए, बाकी ऑलमोस्ट मुकाबले में बुरी तरह से फ्लॉप रहे। अगर इंडिया का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। अगर इंडिया का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में रोहित शर्मा आपके लिए स्मॉल लीग में एक रिस्क पिक रहेगी, ड्रॉप करके चल सकती हो। बाकी जीएल में जरूर से कवर करके चला। लोकेश राहुल भी आपको लगातार ओपन करवा के देंगे। रिसेंट फॉर्म देखो तो काफी लाजवाब चला है, वार्म अप मैच में भी अच्छा प्रदर्शन इनका रहा था। तो लोकेश राहुल एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। विराट कोहली रिसेंट फॉर्म इनके भी काफी लाजवाब चली है और पाकिस्तान के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड देखो तो काफी लाजवाब है, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन आप विराट कोहली को ट्राई करके चल सकती हो। सूर्य कुमार यादव फॉर्म काफी लाजवाब चली है, ये एक इंपॉर्टेंट ट्रम्प कार्ड पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई करके चल सकती हो। अगर इंडिया का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में रोहित शर्मा, लोकेश राहुल, विराट कोहली और सूर्य कुमार यादव चारों इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, चारों को जरूर से कवर करके चल सकते हो। अगर इंडिया का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो रोहित शर्मा वो आपके लिए स्मॉल लीग में एक रिस्क की पिक रहेगी, सेकंड इनिंग में चाहो तो ड्रॉप करके चल सकती हो। बाकी लोकेश राहुल हो गया, विराट कोहली हो गया, सूर्य कुमार यादव को जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। नंबर चार सॉरी गाइस नंबर पांच पे आपको हार्दिक पांड्या बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। रिसेंट मैच में देखो तो पच्चीस सौ इकहत्तर रन की दो बड़ी इनिंग खेल के आ रहे हैं, साथ साथ बॉलिंग आपको करवा के देंगे, एक से दो विकेट भी निकाल के दे सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए हर कंडीशन में रहेगी, कवर करके जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में ट्राई करके चल सकती हो। Dinesh Karthik recent Asia sorry guys Africa के खिलाफ जो टी ट्वेंटी सीरीज खेली उसमें एक मैच में छियालीस बनाए, एक मुकाबले में सत्रह रन की इनिंग खेली, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रहेगा। फर्स्ट इनिंग में चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो, बाकी सेकंड इनिंग में आप सीधा सीधा ड्रॉप करके चला। अक्षर पटेल रिसेंट फॉर्म अफ्रीका के खिलाफ देखो तो तीन मैचेस में दो विकेट निकाल के दिए, बाकी उससे पहले भी प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं रहा था, एशिया कप में लाजवाब प्रदर्शन रहा था, लेकिन इस विकेट के ऊपर देखो तो स्पिनर को इतनी अच्छी मदद नहीं मिल रही है। उस कंडीशन में अक्षर पटेल को आप चाहो तो स्मॉल लीग से ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, बाकी जीएल में जरूर से कवर करके चला। मोहम्मद शमी और हर्षल पटेल में से कोई एक प्लेयर आपको अवेलेबल मिल जाएगा, मेरे अकॉर्डिंग आपको मोहम्मद शमी के चांसेस ज्यादा रहेंगे और वार्म अप मैच में एक ओवर की बॉलिंग डालती उन्होंने तीन विकेट भी निकाल के दिए, तो जरूर से कवर करके जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। अक्षर पटेल है वो अपनी स्लो वन बॉल से इतना अच्छा नहीं करवा के दे रहे हैं और इस विकेट के ऊपर देखो तो ग्राउंड बड़े रहेंगे और अगर खेलते हैं तो आपको विकेट भी निकाल के दे सकते हैं। तो अक्षर पटेल को आप जीएल के कॉम्बिनेशन में और स्मॉल लीग के कॉम्बिनेशन में चाहो तो अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हूँ। भुवनेश्वर कुमार रिसेंट फॉर्म देखो तो एशिया कप में एक मुकाबले में पांच विकेट और दो मुकाबले में एक एक विकेट निकाल के दिया।
एक और सी पिक रहेगी, चाहो तो कवर करके चल सकते हो। बाकी स्टार्टिंग के ओवरों में स्विंग के द्वारा आपको एक से दो विकेट भी निकाल के दे सकती हैं। अगर इंडिया का टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करेगा तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चलना। बाकी सेकंड इनिंग में चाहो तो भुवनेश्वर कुमार को आप ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो। अर्शदीप अफ्रीका के खिलाफ दो व तीन विकेट निकाल के दिए, दो मैचों में पांच विकेट, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चल सकती हो। यूजी चहल और रविचंद्रन अश्विन में से कोई भी एक प्लेयर आपको खेलता हुआ नजर आ जाएगा। यूजी चहल आपको एक से दो विकेट निकाल के दे सकती है। रविचंद्रन अश्विन थोड़ी सी रिस्की पिक इस मुकाबले में रहेगी। बाकी अश्विन को आप जीएल में कवर करके चल सकती हो। यूजी चहल इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके भी चल सकती हो। बाकी इंडिया की टीम की तरफ से बेंचेज में देखोगे तो मोहम्मद सिराज हो गया, ऋषभ पंत हो गया, दीपक चाहर हो गया और साथ साथ उमेश यादव। उमेश यादव खेल सकते हैं इस मुकाबले में, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। अगर खेलते हैं तो अपनी पेस से आपको एक से दो विकेट निकाल के दे सकते हैं। रवि बिश्नोई रिस्की पिक इस विकेट के ऊपर रहेगी। दीपक हुड्डा अवेलेबल नहीं मिलेंगे। श्रेयस अय्यर भी आपको इस मुकाबले में खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। बाकी इंडिया की टीम की तरफ से कोई भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो केवल 500 लाइक का टारगेट है, तो मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी पाकिस्तान की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम दोनों आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे। रिजवान की रिसेंट फॉर्म देखोगे तो काफी लाजवाब चले, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। बाबर आजम ऑस्ट्रेलिया की तेज पिचों के ऊपर बाबर आजम का रिकॉर्ड काफी लाजवाब है, तो बाबर आजम आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके दोनों ही प्लेयरों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। फखर जमान रिसेंट फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है, वहीं इंडिया के खिलाफ भी रिकॉर्ड इनका इतना अच्छा नहीं रहा, तो एक स्मॉल लीग में एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी फखर जमान को आप जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चल सकती हो। शान मकसूद का भी रिसेंट फॉर्म देखो तो दोनों का ही इतना अच्छा नहीं रहा है, तो दोनों आपके लिए स्मॉल लीग में रिस्की पिक रहेगी। बाकी जीएल में जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। आसिफ अली भी आपको स्ट्रगल करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में शान मकसूद और आसिफ अली में से कोई भी एक प्लेयर चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। शादाब खान की फॉर्म काफी लाजवाब है, ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके अपनी स्मॉल लीग की टीम में आप वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी शादाब खान को ट्राई करके चल सकती हो। इफ्तिखार अहमद ये थोड़ा सा स्ट्रगल करते हुए नजर आ रहे हैं, रिसेंट फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन एक ऑरेंज पिक आपके लिए स्मॉल लीग की टीम में रहेगी, चाहो तो कवर करके चल सकते हो। अगर अब सॉरी गाइज, अगर पाकिस्तान का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में इफ्तिखार अहमद आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। बाकी सेकंड इनिंग में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। मोहम्मद नवाब आपके लिए हर कंडीशन में एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन और स्मॉल लीग में वीसी भी ट्राई करके चल सकती हो। वहीं बात कीजिए मोहम्मद वसीम और साथ साथ नसीम शाह में से कोई एक प्लेयर आपको खेलता हुआ नजर आ जाएगा। जो न्यूजीलैंड वर्सेज बांग्लादेश की टीमों के बीच में जो पाकिस्तान की टी ट्वेंटी सीरीज खेलेगी उसमें देखो तो दो विकेट, दो विकेट और तीन विकेट यहाँ पे मोहम्मद वसीम ने निकाल के दिए। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, तेज विकेटों पिच के ऊपर अच्छे खासे विकेट निकाल के दिए। नसीम शाह भी लास्ट के दो मैचों में दो दो विकेट निकाल के दिए, हालांकि फर्स्ट मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन दोनों इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। जो भी प्लेयर खेलते हैं अपनी टीम में आप कवर करके चल सकते हो। हारिस रऊफ एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके चला। और शाहीन अफरीदी ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक इस विकेट के ऊपर आपके लिए रहेगी। अगर पाकिस्तान का टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करता है तो उस कंडीशन में इन दोनों प्लेयरों में और साथ साथ हारिस रऊफ और अफरीदी में से कोई भी दो बॉलर अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। अफरीदी इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, रऊफ को कवर करके चल सकते हो। बाकी जीएल के कॉम्बिनेशन में तीनों बॉलरों को अपनी टीम में कवर करके चलना। ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए इस मुकाबले में रहेगी अगर पाकिस्तान का टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करता है उस कंडीशन में। बाकी दोस्तों दोनों टीमों की तरफ से कोई भी अपडेट आती है तो वो मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और कुछ अपने कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में और क्या रहेगी आज की जो हमारी स्मॉल लीग की डेमो टीम है उसके बारे में। सबसे पहले बात करेंगे विकी सेक्शन में। मोहम्मद रिजवान आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे और रिसेंट फॉर्म काफी लाजवाब चलिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। दिनेश कार्तिक का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रहेगा, अगर इंडिया का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो अपनी स्मॉल लीग की टीम में कवर करके चल सकती हो। बाकी सेकंड इनिंग में आप ओनली जीएल में कवर करके चला, बाकी आप चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क भी काफी आसानी से ले सकती हो। बैटिंग ऑर्डर में विराट कोहली हो गया, सूर्य कुमार यादव हो गया, बाबर आजम हो गया, लोकेश राहुल, चारों इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, चारों को कवर करके चल सकती हूँ। विराट कोहली और सूर्य कुमार यादव की रिसेंट फॉर्म काफी लाजवाब के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। और बाबर आजम तेज पिचों के ऊपर काफी लाजवाब इनका प्रदर्शन रहता है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में इस मुकाबले में आप बाबर आजम को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो अगर पाकिस्तान का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है उस कंडीशन में। रोहित शर्मा की बात की जाए तो इंडिया का टीम अगर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करेगा तो अपनी स्मॉल लीग की टीम में कवर करके चलना, बाकी सेकंड इनिंग में आप स्मॉल लीग से ड्रॉप करके ओनली जीएल में कवर करके चल सकती हो। लोकेश राहुल की भी रिसेंट फॉर्म काफी लाजवाब चली, एक ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, जरूर से कवर करके जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। आसिफ अली एक रिस्क की पिक रहेगी, ड्रॉप करके चल सकती हो। सैन मकसूद को भी सीधा सीधा ड्रॉप करके चलना, बाकी सैन मकसूद की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है। अगर पाकिस्तान का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में चाहो तो कवर करके भी चल सकती हो। बाबरा सॉरी गाइस फखर जमान की भी प्रदर्शन इस सीजन इतना अच्छा नहीं रहा है, रिसेंट फॉर्म देखो तो बिल्कुल फ्लॉप चल रही है, तो रिस्क की पिक आपके लिए फखर जमान इस मुकाबले में रहेगी। अगर पाकिस्तान का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो अपनी स्मॉल लीग की टीम में कवर करके चल सकती हो, बाकी फर्स्ट इनिंग में आप चाहो तो सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क भी काफी आसानी से ले सकती हो। ऑलराउंडर सेक्शन में बात की जाए हार्दिक पांड्या इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, आपको नंबर पांच पे बैटिंग प्लस आपको दो से तीन ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो कवर करके जीएल के और स्मॉल लीग के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। एस खान की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली, ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। अक्षर पटेल है, स्पिनरों को इतना अच्छी मदद इस विकेट के ऊपर नहीं मिल रही है, उस कंडीशन में स्मॉल लीग में चाहो तो ड्रॉप करके चल सकती हो, बाकी जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला।
मोहम्मद नवाब आपको इस मुकाबले में अवेलेबल नहीं मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों देखो तो ये चोटिल हो गए, जिसके कारण आपको इस मुकाबले में मिलेंगे नहीं और काफी ज्यादा लोग इस प्लेयर को ट्राई करके चलाए, लेकिन आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से ले सकती हो। इफ्तिखार अहमद अगर पाकिस्तान का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करेगा तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, बाकी सेकंड इनिंग में आप इफ्तिखार अहमद को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। वहीं दो बात की जाए दोस्तों दीपक हुड्डा की, तो दीपक हुड्डा आपको इस मुकाबले में अवेलेबल नहीं मिलेंगे, तो ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से लेना। शाहिद अफरी सॉरी गाइस, शाहीन अफरीदी और हरीश रऊफ दोनों आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे और दोनों इंपॉर्टेंट बॉलर रहेंगे पाकिस्तान की टीम की तरफ से, तो जरूर से कवर करके चल सकते हो। भुवनेश्वर कुमार अगर इंडिया की टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करता है तो भुवनेश्वर कुमार को कवर करके चल सकते हो, बाकी सेकंड इनिंग में आप सीधा सीधा ड्रॉप करके चला। मोहम्मद शमी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा कवर करके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी इस प्लेयर को ट्राई करके चल सकते हो। ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए इस विकेट के ऊपर रहेगी। बात की जाए युजवेंद्र चहल, हर्षल पटेल, दोनों थोड़ी सी फॉर्म देखो तो हालिया फॉर्म इनकी इतनी अच्छी नहीं चली है। बाकी यूजी चहल आपको फर्स्ट इनिंग में विकेट निकाल के दे सकते हैं, तो फर्स्ट इनिंग में स्मॉल लीग में ट्राई करके चला। हर्षल पटेल आपके लिए रिस्की पिक रहेगी, जीएल में ट्राई करके चल सकती हो। एन साई इंपॉर्टेंट पिक रहेगी पाकिस्तान की टीम की तरफ से, चाहो तो कवर करके चल सकते हो, बाकी जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। अश्विन इस विकेट के ऊपर रिस्की पिक रहेगी, मेरे अकॉर्डिंग आपको इस मुकाबले में अवेलेबल भी नहीं मिलेंगे, अगर अवेलेबल मिलती है तो आप जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। अर्शदीप की भी रिसेंट फॉर्म काफी लाजवाब चली है, अर्शदीप भी एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मुकाबले में रहेगी, तो कवर करके चल सकती हो। कुविंदर हो गया, साथ साथ असीम हो गया, दोनों जीएल के ट्रंप कार्ड पिक इस मुकाबले में बन सकती है अगर पाकिस्तान का टीम फर्स्ट इनिंग में सॉरी गाइस सेकंड इनिंग में बॉलिंग करता है उस कंडीशन में, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। रवि बिश्नोई आपको इस मुकाबले में अवेलेबल नहीं मिलेंगे। मोहम्मद वसीम एक इंपॉर्टेंट पिक जीएल में रहेगी, क्योंकि रिसेंट फॉर्म देखो तो अच्छी चल रही है, एक से दो विकेट आपको हर मुकाबले में कंटिन्यू निकाल के दे रहे, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में कवर करके चल सकते हो। शार्दुल ठाकुर और मोहम्मद सिराज में से कोई एक प्लेयर आपको अवेलेबल मिल सकता है मिलता है तो आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। सौरभ दानी का रिकॉर्ड इंडिया के खिलाफ काफी लाजवाब है, अच्छे खासी विकेट निकाल के देते हैं, जब जब बैटिंग का मौका मिलता है तो इंडिया के खिलाफ अच्छी खासी बैटिंग भी सौरभ दानी करवा के देते हैं, तो जीएल में एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सौरभ दानी को जरूर से कवर करके चल सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी, साथ साथ पिच रिपोर्ट, प्लेइंग 11, क्या उनसे प्लेयर आपको कहां पर किस कंडीशन में अपनी टीम में कवर करके चलना है, तो सब कुछ मिल जाएगा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो इंपॉर्टेंट रहेगा टेलीग्राम, जरूर से ज्वाइन कर लेना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं तो दोस्तों फिलहाल के लिए सूर्य कुमार यादव को कैप्टन, वाइस कैप्टन है वो अपनी टीम में यहाँ पे मोहम्मद रिजवान को ट्राई करके चलाऊं। बाबर आजम हो गया, लोकेश राहुल हो गया, विराट कोहली, तीनों इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। हार्दिक पांड्या जीएल में ही कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चलो, स्मॉल लीग में ओनली वीसी ट्राई करके चल सकती हूँ। एस खान, शादाब खान भी एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मुकाबले में वीसी की रहेगी, तो जरूर से ट्राई करके चल सकती हूँ। बाकी चारों प्लेयर आपके लिए जीएल में ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन की जरूर से ट्राई करके चल सकती हूँ। खासकर आपके लिए मोहम्मद शमी और यहाँ पे शाहीन शाह अफरीदी, दोनों को जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन आप ट्राई करके चल सकते हो। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी आफ्टर टॉस हुआ लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।